हलो दोस्तों आज पढ़ेंगे यूनिट डिजिट जिसे हिंदी में इकाई अंक कहते हैं सबसे पहले देखेंगे कि यूनिट डिजिट ही आईकाई अंक होता क्या है मालोकी मैं आपको बोल दूँ कि आपको 13 गुना 12 का यूनिट डिजिट बताना है तब 13 गुना 12 करेंगे होता है 156 156 का जो 6 है यही इस 13 गुना 12 का यूनिट डिजिट है अभी आपको इतना भी करने का जरुवत नहीं था अब यह देखो कि 13 का यूनिट प्लेस में कौन सा नमबर है 3 है 12 का यूनिट प्लेस में 2 है आप सीधे 3 गुना 2 करके भी यह बोल सकते हो कि 13 गुना 12 का यूनिट प्लेस में 6 आएगा अभी और एक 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 जमपल देखते हैं इसमालो कि आपके कोश्चन में आगया 11 गुना 12 गुना 13 गुना 14 और गुना 15 का यूनिट प्लेस बताना है तो आप सब का गुना करने नहीं जाएंगे आप केवल यूनिट प्लेस का गुना यूनिट प्लेस के ही साथ में करेंगे ठीक है, एक गुना दो करेंगे तो दो दो दिया, छे, छे चॉब चॉबिस यहाँ पर चॉबिस है, इसके मतलब यह नहीं कि अब चॉबिस का मल्डेपलाइ पंदरा में करना है, या फिर पांच में करना है, वैसे टाइम जदा लग जाएगा अब यह देखो कि चॉबिस का युनिट प्लेपलेश में कौन सा नमबर है, चार है, अब पंदरा का युनिट प्लेश में पांच है आप 4 गुना 5 करेंगे होता है 20 20 का unit place में 0 है मतलब इस series का unit place में कौन सा number आएगा 0 अभी आप series वाले question को और भी sort form में बना सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ कभी भी unit place में find करने के लिए बोले और series वाला question रहे तो आप सिर्फ वहाँ पर इतना देखो कि क्या किसी भी दो नमर को multiply करने से 0 आता है तो आप यहाँ पर देखो 4 गुना 5 करने से 20 होता है और 20 का unit place में है 0 और आपको मालूम है कि 0 का multiply किसी भी number पर करेंगे तो वो 0 ही होता है तो आप सीधे इसका answer 0 देता हूँ ठीक है अभी बात करते हैं हम लोगों को कौन कौन सा नमबर का unit place find करने के लिए सीखना है 4, 5, 6, 7, 8, 9 अभी हम लोगों को 0 से लेकर 9 तक का unit place find करने का सीखना है कि क्या rule होता है सबसे पहले बात करेंगे 0, 1, 5, 6 यह ऐसा नमबर है 0, 1, 5, 6 यह ऐसा चार नमबर है जिसका unit place हमेशा सेम रहता है एक्जामपल के तोर पे अगर मैं आपको बोल दोओं कि 5 का power 105 है आपको इसका unit place बताना है possible तो है नहीं कि 5 को आप 105 पर multiply करके चेक करेंगे कि इसका unit place में कौन सा नमबर हा रहा आप देखें कि 5 का power जो भी हो वो matter नहीं करता है इसका unit place 5 ही होगा क्योंकि आपको मालूम है 0, 1, 5, 6 का power अगर मैं कडोरो में भी बिठा दूँ तो भी उसका unit place सेम ही रहेगा ऐसा क्यों होता है 0 का power अगर मैं एक बिठा दूँ तो होता है 5 5 का power अगर 3 बिठा देता हूँ तो होता है 125 5 का power 4 बिठा देता हूँ तो होता है 625 अब हर हल में देखो unit place में 5 ही आ रहा ठीक है अब मैं आगे भी बढ़ जाओंगे तो भी 5 ही आएगा unit place में यही 6 बिल्कुल 6 के साथ भी होता है तब सीधे याद रखो कि 0, 1, 5, 6 ऐसा number है जिसका unit place हमेशा सेम ही रहता है ठीक है 0, 1, 5, 6 हो गया अब बच गया 2, 3, 4, 7, 8, 9 यह ऐसा number है जो 4 के बाद अपना unit place को repeat करता है ठीक है कैसे मैं आपको दिखा देता हूँ 2 का ही देखते है 2 का पावर 1 बिठा देने से 2 होता है 2 का पावर 2 बिठा देंगे तो 4 2 का पावर 3 बिठा देंगे तो 8 2 का पावर 4 बिठा देंगे तो 16 2 का पावर 5 बिठा देंगे तो 32 2 का पावर 6 बिठा देंगे सकेन नमबर में 4 है, शटे नमबर पे भी 4 है, इसका मतलब क्या हुआ, कि 2, 3, 4, 7, 8, 9, यह ऐसा नमबर है, जो अपने यूनिट प्लेस को 4 के बाद रिपेट करते हैं, ठीक है, मालू कि आपके कोश्चन में आगया, 2 का पावर, 2 का पावर 421 है, आपको मालू में कि 2 ऐसा नमबर है, जो अपने यूनिट प्लेस को 4 के बाद रिपेट करता है, 2 का पावर 421 है, आप इस पावर को 4 से डिवाइड करते हैं, कितने बार में जाएगा, 4, 4, 25, रिमेंडर कितना आया, 1 आया, आप 2 का पावर 1 बिठा दो इसी र इंसर आ जाएगा 2, ठीक है, 3 के साथ भी बेलकुल यही होता है, 3 का पावर 1 करेंगे तो 3, 3 का पावर 2 करेंगे तो 9, 3 का पावर 3 करेंगे तो 27, 3 का पावर 4 करेंगे तो 81, 3 का पावर 5 करेंगे तो 243, यहां पर भी आप देखो 4 के बाद यूनिट डिजिट रिपेट हो र ही है फिर इसके आगे जो आएगा वो 9 रहेगा उसके आगे जो आएगा वो 7 रहेगा ऐसे ही रिपीट होता है ठीक है बहुत से वीडियो में आपने देखा होगा कि 4 और 9 का अलग फंडा बनाते हैं ठीक है मेरे हिसाब से आप 2, 3, 4, 7, 8 और 9 का एक ही तरीका याद रखो क्या तरीका कि ये ऐसे नमबर है जो 4 के बाद अपने यूनिट प्लेस को रिपीट करते हैं इनका पावर जितना भी हो आप उसको 4 से डिवैट कर देख सकते हैं जितना भी रिमेंडर आएगा आप उस रिमेंड आपको बता देता हूं 4 का पावर एक करते हैं तो 4, 4 का पावर दो करते हैं तो 16, 4 का पावर तीन करते हैं तो 66, 4 का पावर चार करते हैं तो 256, और 4 का पावर पाँच करते हैं तो 1026, यहाँ पर क्या होता है कि अगर आपका चार का पावर विसम संख्या में है, चार का पांच है विसम है चार है ठीक है अगर चार का पावर समसंख्या में है तो उसका यूनिट प्लेस 6 होगा अब देख सकते हो ठीक है तो आपको इतना जमेला याद रखने का जरुवत ही नहीं है क्योंकि यूनिट प्लेस बहुत ही छोटा सा टॉपिक है एक से दो कोश्चन इस इसा नंबर है जो चार के बाद अपना पावर को सॉरी जो चार के बाद अपने यूनिट प्लेस को रिपीट करते हैं ठीक है आप इसके पावर को चार से डिवाइड करो जितना भी रिमेंडर आएगा उसी को उस नंबर का पावर लगा दो अपका यूनिट डिजिट आ जा 2565 आपको मालूम है कि चार ऐसा नमबर है जो अपने यूनिट प्लेस को हर चार के बाद रिपेट करता है अब मुझे चार से डिवाइड करना है इतने सरे नमबर को ठीक है 25625 को चार से डिवाइड करने का भी अपना रूल होता है कि आप केबल लाष्ट का दो डिजिट को ही चार से डिवाइड करो आपको ये मालूम चल जाएगा कि वो नमबर पूरा चार से कट रहा है या नहीं या फिर रिमेंडर बच रहा है तो कितना बच रहा है यहाँ पे आप द करते तो भी रेमेंडर एक ही आता है मैंने क्या बोला था जितना भी रिमेंडर आएगा उसी को ऑस नंबर का फावर बिठा तो आपका युनिट प्लेस आ जाएगा ठीक है रेमेंडर भी कभी भी चार से ज्यादा नहीं आएगा ऐसा डॉट मॉन में मतला ना क्यूंकि चार का multiple ऐसा होता है जो हर 4 के series में चलता है तो यह possible नहीं है कि 4 से ज़्यादा आजाए अभी मैं next वीडियो में बहुत सारा question कराऊंगा तो आपको सब चिस पूरा अच्छा से clear हो जाएगा अच्छा ही का ऐसा question बता देता हूँ जिसमें पूरा कड़ जाता है चार का पावर 424 ठीक है चार का पावर 424 यहाँ पे भी आप लाश्ट का दो ही डिजिट को केबल 4 से डिवाट करो आपको पता चले है कि पूरा कड़ गिया यह नंबर remainder कितना बचा जिरो बचा इसका मतलब यह नहीं कि आप चार का पावर आपको remainder जिरो बचा देना है जिरो आ जाने के मतलब यह हुआ कि आपकी cycle 4 पे जाकर रुख जा रही है ठीक है यानि कि फिर से आप उस नंबर पे 4 ही पावर बचा दो 4 का पावर 4 अब यापको 4 का पावर 4 याद है तो ठीक है 46 होता है यानि 6 का युनिट प्लैस होगा अगर आपको याद नहीं है तो आपको 4 का पावर 4 निकलना है तब इसको ब्रेक कर दो 4 का स्क्वेर गुना 4 का स्क्वेर में 4 का स्क्वेर करेंगे 6 का स्क्वेर याँ पे भी आपको Councillor ंट प्लेस का गुना सरे कोश्चन कराओंगा तो अब बने रहीएगा मेरे साथ आज के लिए ठेंक यू